आज हम जो मसाला मूंग बड़ी बनाने वाले हैं तो इसके लिए आपको ना तो दूप की जरत है आप कभी भी पंखे में इसको पना सकते हैं साथ ही स्पेसल मसाला सेयर करूंगे जिससे ही आपकी जो मूंग डाल की बड़ी है ना मार्केट से भी कई गुना अच्छी बनकर त्यार होंगे और आप इसे पटाफट बना के त्यार कर लेंगे आप इन्हें एक बार बनाईए और ये दो से चार साल बिलकुल भी खराब नह इसे बनाने के लिए हमने एक बार लिया है इस पर हम लेंगे मूंग की डाल क्यूंके आज हम मसाला मूंग डाल बड़ी बनाने वाले है तो मैंने ये धुली वाली मूंग की डाल लिये इससे पहले भी मैंने आपके साथ बड़ी का वीडियो सेयर किया उस पर धुली प्लस म तो मैंने यह पहले से डाल को बीग लिया था और ढ़ोलिया था ताल को मैंने 6-7 गंटे के लिए ताल अच्छे से भीग चुकी है हम एक डाना उठाके आपको चेक कराते हैं इजली कट रही है तो दाल हमारी अच्छे सी भीगी कोईंटिटीव में डबा लो चुकि पानी हम इसका सारा हटा दे और मैंने एक जाली पर निकाल लिया है थोड़ा सा फैला देते पांच मिनट इसी तरीके से छोड़ देते ओबर पानी निकल जाए अब फांच मिनट बाद दिकें ताल का सारा पानी निकल गया है तो हमने जाइट कर लिए एक मिक्सी का पड़ा ला जा लिया है इस पर हम डाल डालेंगे तो एक साथ आपको बहुत सारी डाल नहीं डालना है एक बार जितनी अच्छे से ग्रैन दो जाए बस उतनी ही डाल डालेंगे इसने में हम बिलकुल भी पानी का यूज नहीं करेंगे मिक्सी को रुका-रुका के उस करते हुए इसको हम पीस लेते हैं लेकिन एकदम फाइन हमें पेश्ट नहीं बनाना है और यह देखे दाल हमने इसको पीस लिया है तो मैं आपको खोल के दिखाती हूँ कि यह जो डाले ना हमारी एकदम फाइन नहीं है हाथ से हम देखेंगे तो हलके इसमें रवाय आप इसका टैक्चर देख पा रहे हैं इधर मैंने अदेखेंदे मांना वागोना ले लिया है तो लित मोह बीन की शायटे F अधर मैंने 2000-06 म ब्राइओ मखे लिया है कट लिया है और। 30 मारी नहीं मिर्चि पांस इछा सूखी लाल मिर्चि उक्ट बतल लेए जए ने इक बाइस पीस पाइसरी मिर्चि लेकिन हमें इसको पीस के सिरा है युज इसपा पीस लेटेंगे लेकिन आमक्ञेन आ पीकिन भावडर को सूखत अननों हो गया है आप इसका टेक्चर देख पा रहे हैं कि दाने भी आपको दिख रहे हैं, इसको मैंने साइट पर रख दिया है, इधर मैंने डाल को ले लिया है आदा चमच मैंने हींग लिया है, हींग मेडी स्ट्रॉंग है यह दे आपकी स्ट्रॉंग नहीं तो आप ज्यादा यूज कर सकते हैं, बनाया हुआ मसाला जो था ना वो भी आम इस पर सारा एड़ कर देगा, बनी को और भी ज्यादा टेश्टी बनाने के लिए 2-3 चमच हरा आदा चमच की करीम नमक डालेंगे, ज्यादा नहीं डालेंगे ज़्यादा नमक को स्केप कर दीजे वरना वो पानी छोड़ देता है, और हमारी जो बड़ियां हैं गीली हो जाती है, चमच या तो आप हांतों का यूज कर सकते हैं, मैंने इस बिसकर का यूज किया है, और अब हम दाल को अच्छे से फेट ले दें, हमें दाल को जब तक फेटना है, जब तक यह लाइट एक दर फ्लफी क्रीम जैसी नहीं हो जाती है, इस स्टैप को आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, और दाल को हमने एक से दू मिनट फेटा, इसका कुछ कलर चेंज हो मैंने टूटल दाल को चार से पांस मिनट के लिए फेटा है, और यह देखेंगे आप कितनी हलकी हो गई है, और जब हम बिस्कर में इस तरीके से लेंगे तो बिल्कुल भी नहीं गिर रही, क्रीम फॉर्म की होगी, बिस्कर को खटा दिया है, और इस पून से आप देख पा वरना आपको आपको बढ़ियां मनाने में दिक्तत होगी, तो हमें आदा ही पाइपिंग बैख को भरना, उपर से मिस पर रवर को लगा देते हैं, जिससे यह उपर से बंद हो जाए, और यह देखी, यह हमारी इस तरीकी कि मैंजी जैसी कोन बंद चुकी है, तो मैंने कैच तो हम इसको नीचे से थोड़ा सा कट करेंगे, जादा बिल्कुल भी मत करिये, और इस तरीकी से मैंने काट लिया पाइपिंग बैग को बापस सी ग्लास में छोड़ देते हैं, तो इधर हमने ले लिया है प्लेट है, आप चाहें तो जो पॉलिती होथी उस पर भी लगा सा इसका बीडियो मैंने पाले डाला इसका लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन बग और आई बटन पस देदू हमें अलका सामें और लगाने बस हलका सा ग्रीस करना है तो सारी प्लेटों का इसी तरीकी से ग्रीस कर लीजिए इधर मैंने पाइपिंग बैक को उठा लिया है और हमें हलका सा इसमें ड्रॉप जैसा रखना है तो मैं छोटे साइज की बढ़ियां बना रही हूं आप चाहें छोटी बढ़ी कैसे भी बना सकते हैं जो मूं की बढ़ियां होती ना वो थोड़ी चोटी बनाई जाते हैं और इतकी जाल की बढ़ियां होती हो थोड़ी बढ़ पूरी प्लेट भरके ये बढ़िया बना ली है और ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट साइज बनाई ये आपका अपने मर्जी से आप बढ़ी छोटी कर सकते हैं इसको साइज रखा आप से बनानी के लिए थोड़ा सा मिक्चर लेना है हाथ को एक बर पानी में डिप करना है और इस तरीके से अंगुटे और उंगली से बढ़ियों को तोड़ते जाना है साइज आप पर डपेंड करता है बढ़ी छोटी आप कैसी भी लगा सकते हैं और ये देखिए ये वाली भी कितनी फटाफट से बढ़िया बन जाती थी तो पहले के जमाने में तो बढ़िया ज इसी तरीके से बना लियां तो दो बड़ी पराद भर चुकी है और दो छोटी प्लेट आधी किलो में बहुत सारी बढ़िया बन जाती है तो मैं इन्हें पंखेक में सुखाने वाली हूँ आप चाहें तो दूप में एक दिन में सूफ जाती है लेकिन पंखेकी अमें में ड कोली है एक दम पहुती बढ़िया मार्केट से अची मसाला बड़ी बनी इनके अंदर देखिए यह जो हमने फेटा था ना कोती एरी है बड़ी बनती है अंदर तक इसके मसाला जाता है तो आप लंबे समय श्टूर करने के कोई कहां से प्लास्टिक कर डिप लीजिए और उ बहुत ही मज़ेदार मार्केट से अची मूं मसाला बड़ी बंतर त्यार हो गई है आप एक बार जरूर बनाएए यकीन मानिया आपको सभी को बहुत पसंद आई आई हो फ्रेंस आपको आज की रेस्पी बहुत पसंद आई होगी रेस्पी पसंदा जो वीडियो को लाइक स टाइब करना ना भूलेगा मिलते हैं ऐसी ही नेक्स रेस्पी के साथ तब तक के लिए पाइए